क्वेशन नमबर थी में सर्फेस एरिया दे रखा है मेरे पास 1372 स्क्वार सेंटीमेटर चीकिए किया सर्फेस एरिया क्यूबोइड 1372 दे रखा है अब उसमें दे रखा है कि लेंध ब्रेट और हाइट 4 2 1 के रेशियो में तो लेंध में माल लेता हूँ 4x है ब्रेट में माल प्रेट चीकिए तो सर्फेस एरिया मैं कैसे लिखूँगा ट्वाइस ओफ लबी प्लस बीच प्लस है चल तो लबी जब मैं लिखूँगा तो 8x स्कॉयर जेनेट होगा और फिर चल लेब लिखूँगा तो 4x स्कॉयर जेनेट होगा तो यह एक्स्प्रेशन को सिंप्लिफ लाइस स्कॉयर इक्स्टीनाइज डियुएट जेनेट होगा तो लेंथ मैंने कित्ती ले रखिती 4x यह तो लेंथ आजाएगी मेरे पास 28 विचिस दा अंसर चीकिए जो है थोड़ा सा गड़बड है ठीक है तो वह सरकंफेरेंस में नहीं हो सकता भई सरकंफेरेंस तो लेंद्थ है ना तो एनिवेज वह उसको थोड़ा सा wanna correctly कर लो उसको एक्टवल में 1320 में सेवन सेंटिमीटर यह उसका अंसर अर उस में जोसका सरकंफेरेंस रखा और उसको तुम को लिखना चीए सरकंफेरेंस कैपि ये sup 264 बस सेवन सेंटिमीटर है मिटर चाहिंगर और उसका तो सवाल तो बहुत ही आसान है बहुत ही आसान है ठीक कितना हो जाएगा तुम्हेरे पास तो सरक्म्फेरेंश ओपने को अपने को कैसा ओपन करना चाहिए 22 बाइ 7 से 2 times 22 by 7 times radius equals to 264 by 7 तो 7-7 cancel out हो जाएंगे 2 बंजा और 132 आ गया और फिर यह हो जाएगा 6 जा चीक है तो radius तुम्हारे पास आ गया 6 radius 6 आ जाने के बाद height तुमको अरड़ी दे रखी है किती है height तुमको दे रखी है 8 चीक है और radius तुम्हारे पास आ गया 6 यह सारी चीज़े हो गई है अब जो इससे slant height है L वो तुम्हारे पास आ जाएगी चीक है L square equals to 8 square plus 6 square इससे L आ जाता है 10 चीक है L आ गया 10 तो मेरे पास जो मुझे cloud surface area चाहिए यह वाला जो area चाहिए मेरे को चीक है यह वाला जो area चाहिए cloud surface area वो कित्ता आ जाएगा तुम्हारे पास Pi R E L चाहिए कि है यह मेरा cloud surface area हो गया of को न तो यह वाली चीज़ आ जाएगी मेरे पास 22 by 7 Pi R तुम्हारे पास कितना हो जाएगा R है तुम्हारे पास 6 और L है तुम्हारे पास 10 तो यह चीज़ आ जाएगी तुम्हारा पास 1320 by 7, इतना तुम्हारा पास cloud surface area meter square, चीक, चीक, तो